आइए आज देखते हैं 8 जनवरी 2022 को हुए ऑनलाइन मोड में सीटेट के पेपर को। इसमें हम लोग सीडीपी पोर्शन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। पहला प्रश्न है कि विकासात्मक परिवर्तन पहला सभी संस्कृतियों के बच्चों में सार्वभौमिक गति से होते हैं, तो जी नहीं, यह गलत है। दूसरा है कि मध्य बाल्यकाल तक बहुत तेज गति से होते हैं और फिर रुक जाते हैं, तो यह भी गलत है, बल्कि यह निरंतर चलता रहता है। तीसरा है हमेशा एक रैखिक तरीके से होता है और एक आयामी होता है, तो जी नहीं, यह एक रैखिक और एक आयामी नहीं बल्कि आपका बहुआयामी होता है। चौथा है कि वंशानुगत कारकों और पर्यावरणीय प्रभाव की परस्पर क्रिया है, तो यह सही है। हम लोग पढ़े भी हैं कि जो हमारा डेवलपमेंट है वह क्या होता है, वह हेरिडिटी और इन्वायरमेंट का प्रोडक्ट होता है। यानी कि जो विकास है आपका वह आनुवंशिकता और पर्यावरण की परस्पर अंतःक्रिया का ही परिणाम होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। रिक्त स्थान है स्थूल गत्यात्मक चालन कौशल का उदाहरण है, जबकि रिक्त स्थान में सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल की आवश्यकता होती है। तो हम लोगों ने जितनी बार पेपर डिस्कस किया है लगभग हर बार यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपका जो विकास की दिशा होता है वह किधर से किधर होता है, तो वह होता है स्थूल स्थूल से सूक्ष्म की ओर, यानी कि ग्रास टू फाइन मोटर की ओर आपका विकास का दिशा होता है। यानी कि जो स्थूल गत्यात्मक के अंतर्गत आएगा वह क्या आता है, आपके शरीर का बड़ा भाग, इसमें आपकी भागने की क्रिया आ जाएगी और आपके सूक्ष्म गत्यात्मक में चित्र बनाने की क्रिया हो जाएगी। क्योंकि भागने के लिए हम अपने पैरों का यूज करते हैं जो हमारे शरीर का बड़ा भाग होता है, यानी कि यह पहले विकसित होता है। और हम जब चित्र बनाते हैं तो इसके लिए हम अपने फिंगर यानी कि उंगलियों का प्रयोग करते हैं। यह हमारे सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल के अंतर्गत आता है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि इनमें से कौन सी बच्ची मध्य बाल्यावस्था में होगा, तो कौन सा होगा? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर, एक बच्ची जो तार्किक रूप से तर्क कर सकती है, ठीक है, और संरक्षण कर पाती है, वह क्या होगी, बाल्यावस्था में होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि एक अभिकथन दिया है, साथ में उसका रीजनिंग दिया हुआ है। अभिकथन है कि बच्चे सर्वप्रथम अपने परिवार में व्यवहार के तरीके सीखते हैं और मूल्यों और जीवन के मानदंडों को जानते हैं, तो यह सही बात है। बच्चे जब परिवार में जन्म लेते हैं तो वहीं से ही वह सब कुछ जानना शुरू करते हैं, व्यवहार करना सीखते हैं कि हमें बड़ों का सम्मान करना चाहिए, बड़ों को प्रणाम करना चाहिए, ठीक है। तो यानी कि जो उन्हें बिहेवियर सिखाया जाता है वह कहाँ, परिवार से ही सिखाया जाता है। दूसरा है कि परिवार बच्चों के समाजीकरण का एक द्वितीय कारक है, तो जी नहीं, द्वितीय कारक नहीं बल्कि वह प्राथमिक कारक होता है। परिवार क्या होता है, समाजीकरण का प्राथमिक कारक होता है, यानी कि ये तो सही है किंतु आर गलत है, तो कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री की ए सही है किंतु आर क्या है, गलत है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही मिलान है? तो कौन सा है इसका सही मिलान है? ऑप्शन नंबर थ्री, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा वर्गीकरण व संरक्षण कर पाता है। तो जब हम जिन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास को पढ़ते हैं तो जिन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के चार चरण बताए हैं, जिसमें सबसे पहला संवेदीगामक, फिर पूर्व संक्रियात्मक, फिर मूर्त संक्रियात्मक और चौथा आपका होता है अमूर्त संक्रियात्मक। तीसरा चरण होता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है। इसमें जो बच्चे का एज होता है वह सात से ग्यारह वर्ष का होता है और इस अवस्था में बच्चे को वर्गीकरण का ज्ञान होता है और संरक्षण का भी ज्ञान होता है। इसके साथ साथ क्रमबद्धता का भी ज्ञान होता है, यानी कि वह वस्तुओं को उनके आकार के आधार पर घटते बढ़ते क्रम में सजा सकता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार स्वयं व पर्यावरण के बीच संतुलन की खोज की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो क्या कहलाती है? यह आपका साम्यीकरण कहलाता है। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास शैशवावस्था से ही प्रारंभ हो जाता है, जो जीवन पर्यंत यानी कि लाइफ टाइम चलता रहता है और इस विकास प्रक्रिया में साम्यता देखने को मिलती है। पियाजे ने बाल केंद्रित शिक्षा पर विशेष बल दिया था और इन्होंने बच्चों को, बच्चे को क्या कहा था, एक नन्हा वैज्ञानिक कह के संबोधित किया था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number seven. Question number seven है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लेव वाइगोत्स्की के बच्चों के बारे में विचार को सही प्रकार से दर्शाता है? तो वाइगोत्स्की से आपके एक से दो प्रश्न सीटेट में हर साल बनते ही बनते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन कि वाइगोत्स्की ने सुझाव दिया कि बच्चों में बहुत सी क्षमताएं होती हैं जिनमें वे कार्य शामिल हैं जिन्हें बच्चे सहायता के साथ कर सकते हैं। ठीक है, वाइगोत्स्की का मानना है कि जो बच्चे हैं वह हमेशा संक्रियात्मक भूमिका निभाते हैं और उनमें असीम क्षमता होती है सीखने की, और इनके अनुसार जो बच्चे हैं वह समाज से अन्योन्य क्रिया करके सीखते हैं, इसलिए इनके संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत कहा जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं कि एक शिक्षिका किस संरचना का इस्तेमाल करती है जब वह एक बच्ची की जिगसा पहेली बनाने में मदद करती है। तो जहाँ पर भी मदद की बात आए और वह मदद इशारे व संकेतों में किया जाए तो यह किसका उदाहरण होता है? यह आपके पाड़ का उदाहरण होता है। इसी को ढांचा कहते हैं और इंग्लिश में इसे स्कैफोल्डिंग कहते हैं। ठीक है, यह क्या होता है? एक प्रोसेस होता है जिसमें जो एम के ओ होता है यानी कि मोर नॉलेजेबल अदर पर्सन, किसी भी बच्चे से जो अधिक जानकार होता है वह बच्चे को एक प्रकार से टेम्परेरी हेल्प करता है उसके किसी कार्य को करने में जिसे बच्चा आसानी से कर लेता है। ठीक है, तो इस प्रोसेस को क्या, क्या कहा जाता है? पाड़ कहा जाता है या फिर इसको स्कैफोल्डिंग कहा जाता है। इसके बाद लेव वाइगोत्स्की ने की है। ये क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं।
अभिकथन दिया है कि एक बाल केंद्रित कक्षा व्यक्तिवादी होती है और एक कठोर संरचित पाठ्यक्रम का अनुसरण करती है, तो गलत बात है, क्योंकि एक बाल केंद्रित कक्षा व्यक्तिवादी नहीं होती है बल्कि सामान्य होती है। इसमें यह बाल बच्चों पर केंद्रित होती है, सभी बच्चों को ध्यान में रखकर उनके अनुसार क्या होता है, पाठ्यक्रम को पूरा कराया जाता है और यह कठोर भी नहीं होता बल्कि सामान्य होता है। रीजन दिया है कि बच्चा सबसे अच्छा तब सीखता है जब शिक्षक तानाशाह और नियंत्रक होता है, तो यह भी गलत है। बच्चा सबसे अच्छा तब सीखेगा जब शिक्षक का व्यवहार सरल होगा और क्या हो जाएगा, शिक्षक जो है वह एक सुविधादाता के रूप में होगा, न कि तानाशाह के रूप में होगा, वह एक फैसिलिटेटर की भूमिका निभाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यानी कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, ए और आर दोनों ही गलत हैं, यानी कि ए और आर दोनों गलत है, तो कौन सा हमारा सही हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा कि ए और आर, आर क्या है, दोनों ही गलत है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से क्या एक प्रगतिशील कक्षा की विशेषता है? तो आपके प्रगतिशील कक्षा की बात कौन करते हैं, तो जॉन ड्यूवी करते हैं, ठीक है, जॉन ड्यूवी इसकी बात करते हैं। उनके अनुसार एक प्रगतिशील कक्षा बाल केंद्रित होती है जिसमें बच्चे को सेंटर में ध्यान में रखकर एजुकेशन यानी कि अध्ययन कराया जाता है और इसमें बच्चा क्या होता है, एक्टिव होता है, सक्रिय होता है और जो टीचर होता है वह फैसिलिटेटर टेटर की भूमिका निभाता है, एक सुविधादाता की भूमिका निभाता है और बच्चे क्या करते हैं, इसमें विभिन्न प्रकार की गतिविधियां करके सीखते हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर थ्री, गतिविधियां या कार्य करते समय बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन रखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि अमृत तर्क देता है कि हम कानूनों को बदल सकते हैं यदि वे समाज की ज़रूरतों को पूरा नहीं करते हैं, लेकिन यह आपसी सहमति और लोकतांत्रिक प्रक्रिया के माध्यम से किया जाना चाहिए। लॉरेंस कोहलबर्ग के अनुसार अमृत नैतिक तर्क की किस अवस्था में आता है? तो किसमें आता है? वह सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास के अंतर्गत आता है। सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास सामान्य तौर पर सामाजिक अनुबंध समाज की उत्पत्ति और व्यक्ति के राज्य के अधिकार की वैधता से संबंधित होता है। यह नैतिक एवं राजनैतिक दोनों के दर्शन का मिश्रित रूप होता है, इसलिए अमृत का नैतिक तर्क सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास के अंतर्गत आता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, हावर्ड गार्डनर के सिद्धांत में रिक्त स्थान बुद्धि के व्यक्तियों में अपनी पहचान मानव अस्तित्व और जीवन के अर्थ के बारे में संवेदनशील होती है। तो इससे हावर्ड गार्डनर से आपसे एक क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है। हावर्ड गार्डनर ने मल्टीपल इंटेलिजेंस बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया है। इन्होंने कुल आठ प्रकार की बुद्धि बताई है। उसी में से एक बुद्धि यह है कि जो व्यक्ति अपनी पहचान मानव अस्तित्व और जीवन के अर्थ बारे में जानता है तो वह कैसा होता है, वह अंतःव्यक्तिक होता है। ठीक है, इसे कहते हैं इंग्लिश में इंट्रापर्सनल। ठीक है, क्या कहते हैं, इंट्रापर्सनल। अगर यहीं पर कह देता है कि जो व्यक्ति दूसरों के मतलब कि फीलिंग और उसके प्रॉब्लम को समझता है तो वह क्या होता है, वह आपका होता है अंतर्व्यक्तिक, उसे इंटरपर्सनल कहते हैं। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं।
गिफ्ट के तौर पर कार मिलने पर एक पाँच साल की बच्ची बोली, यह मेरे लिए नहीं है, लड़कियाँ कारों से नहीं खेलती। यह वाक्य क्या दर्शाता है? तो यह आपके जेंडर रूढ़िवादिता को दर्शाता है, जिसे इंग्लिश में जेंडर स्टेरियोटाइप कहते हैं। जेंडर से भी आपका एक से दो प्रश्न हर साल ही बनता है, ठीक है, और काफ़ी इजी भी होता है, इसे सभी बच्चे लगभग कर कर लेंगे। तो प्रारंभिक अवस्था से ही लड़कियों लड़कियों के मन मस्तिष्क में यह भावना डाल दी जाती है कि लड़के के खिलौने अलग होते हैं और लड़कियों के खिलौने अलग होते हैं। यहीं से भेदभाव की भावना पैदा कर दी जाती है उनमें, इसी को जेंडर रूढ़िवादिता कहा जाता है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह कि कक्षा में संस्कृति व भाषाई भिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए कौन सी नीति प्रभावी होगी? तो कौन सा नीति प्रभावी होगा? वह होगा आपका विभिन्नताओं को अभाव के रूप में न देखना, ठीक है। कक्षा में संस्कृति एवं भाषाई भिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए यह नीति अधिक प्रभावी होगी कि इस विभिन्नता को अभाव के रूप में नहीं बल्कि धरोहर के रूप में देखना चाहिए। सांस्कृतिक व भाषाई विभिन्नता देश या क्षेत्र की विशिष्टता होती है, यह विविधता की पहचान होती है। आइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है। बचे हुए पंद्रह क्वेश्चन को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को जरूर से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हमारे चैनल का नाम तो आपने पढ़ा ही होगा, Study With Team Banaras है। इस पर CTET की तैयारी करवाई जा रही है और केवीएस के भी क्लासेस स्टार्ट हो गए हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 प्रस्तावित करती है कि मूल्यांकन। इसका सही जवाब है एक निश्चित अवधि में बच्चे की प्रगति का पता लगाने के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है जिसे इंग्लिश में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कहते हैं 2020, यह प्रस्तावित करती है कि एक निश्चित अवधि के अंतराल पर बच्चों का नियमित रूप से मूल्यांकन होना चाहिए ताकि उनकी प्रगति का सही अनुमान लगाया जा सके, साथ ही उसी के अनुरूप उनमें सुधार करने की कोशिश भी की जा सके। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों।